नमस्कार दोस्तों दोस्तों जल विभाग में आ चुकी है नई भर्ती की सूचना। जी हां दोस्तों, अगर आप दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं, ग्रेजुएट पास हैं, तो दोस्तों आप सभी के लिए आ चुकी है नई भर्ती जो कि जल विभाग वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट की ओर से है। दोस्तों ये जो भर्ती है जल विभाग में बम्पर भर्ती है। तो इस भर्ती के लिए कौन कौन से विद्यार्थी पात्र होंगे, आवेदन कब से कब तक चलेंगे, कैसे आपको आवेदन करना है, सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों जल्दी से लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा इस वीडियो को। जी हां दोस्तों, अपने सभी मित्रों के साथ में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आपके दोस्तों को इन भर्ती के बारे में पता चले और वो भी आवेदन कर सकें। जी हां दोस्तों, वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर कर दें और रोजाना इसी प्रकार नौकरियों की जानकारी के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की नई भर्ती के बारे में जो कि निकाली जा रही है जल विभाग की ओर से। वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट जल विभाग की नई भर्ती है, इस साल 2021 की है, बम्पर भर्ती है और योग्यता जो है दसवीं पास, बारहवीं पास और ग्रेजुएट पास है। जी हां दोस्तों, अगर आप कम से कम दसवीं पास भी हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। तो यहां पर दसवीं पास के अलावा बारहवीं और ग्रेजुएट पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। सैलरी आपको यहां पर काफ़ी अच्छी मिल रही है, सैंतालीस हजार रुपये से अधिक आप जो है प्रति माह वेतन पा सकते हैं, सैलरी पा सकते हैं। जी हां दोस्तों, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, आवेदन केवल आपको ऑनलाइन ही करना होगा। तो चलिए आपको सीधा वेबसाइट पर लेके चलते हैं और एक एक करके आपको भर्तियों की जानकारी देते हैं, क्योंकि वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट जल विभाग के अलावा और भी दो भर्तियों की जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों इन सभी भर्तियों की जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा हमारी वेबसाइट पर Sarkari Today News dot com पर। तो आज ही गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com, जैसे ही आप सर्च करेंगे आप सीधा हमारी वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि एसएससी जीडी की भर्ती आ चुकी है, साथ ही साथ एफसीआई की भी भर्ती आ चुकी है और उसके बाद हम आपको बताएंगे वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट की एक और बम्पर भर्ती के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी द्वारा जीडी कांस्टेबल की बम्पर भर्ती आ चुकी है। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना होगा। जी हां दोस्तों, लगभग अस्सी हजार से अधिक पदों पर यह भर्ती की सूचना है। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना होगा और पूरे भारत के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, महिला और पुरुष। इस भर्ती के लिए आपको जो सैलरी मिलेगी इक्कीस हजार से लेकर के लगभग सत्तर हजार रुपये तक आपको सैलरी मिलेगी। पूरे भारत की जॉब लोकेशन है और उम्र सीमा जो है अठारह से तेईस साल है। आयु सीमा में छूट अलग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये है और एससी एसटी के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट जो है आप कैंडिडेट जो है सभी आवेदन जो पेमेंट जो है ऑनलाइन करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। वहीं एजुकेशन क्वालिफिकेशन योग्यता जो है दसवीं पास कम से कम होना अनिवार्य है। दोस्तों अगर आप दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं या ग्रेजुएट पास हैं किसी भी विषय में, तो आप एसएससी जीडी के लिए आवेदन भी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं आवेदन जो है पच्चीस मार्च से लेकर के दस मई तक चलेंगे, तो दस मई तक आप जो है आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने का लिंक ये रहा नोटिफिकेशन के साथ में।
दूसरी एक और नई भर्ती है जो कि एफसीआई की है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया की तरफ से। यहाँ पर आप देखते हैं असिस्टेंट जनरल मैनेजर और मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट पर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। टोटल वैकेंसी 89 है। आवेदन केवल आपको दोस्तों ऑनलाइन ही करना होगा। पूरे भारत की जॉब लोकेशन है। चयन प्रक्रिया में आपकी सबसे पहले एग्जाम होगी, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। सैलरी आपको मिल रही है पचास हजार से एक लाख अस्सी हजार रुपए प्रति माह। उम्र सीमा जो है अधिकतम पैंतीस साल है। आवेदन शुल्क जो है यहाँ पर जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए एक हजार रुपये है। वहीं एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी और फीमेल्स के लिए यहाँ पर बिल्कुल फ्री है। पेमेंट जो है आप ऑनलाइन करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। दोस्तों यहाँ पर जो योग्यता है, क्वालिफिकेशन, वो ग्रेजुएट है इन रिलेवेंट डिसिप्लिन में। तो आवेदन कब से कब तक चल रहे हैं? एक मार्च से इकतीस मार्च तक। आपका एग्जाम होगा मई और जून के अंदर। ये रहा आवेदन करने का लिंक नोटिफिकेशन के साथ में। चलिए अब बात करते हैं फाइनली वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट यानी कि जल विभाग में आई नई भर्ती की, जो कि जूनियर इंजीनियर सिविल में भर्ती निकाल दी गई है। पाँच सौ पिचासी पदों की बम्पर भर्ती है। दोस्तों आवेदन केवल आपको ऑनलाइन ही करना होगा। चयन प्रक्रिया में आपकी सबसे पहले एग्जाम होगी, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। सैलरी आपको मिल रही है पैंतीस हजार चार सौ रुपये प्रति माह और उम्र सीमा जो है अठारह से सैंतीस साल है। आयु सीमा में छूट अलग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को। एजुकेशन क्वालिफिकेशन मतलब कि योग्यता जो है यहाँ पर डिप्लोमा मांगा गया है इन सिविल इंजीनियरिंग के अंदर। तो अगर आपके पास में डिप्लोमा है इस ब्रांच के अंदर तो आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जो है इसके 6 मार्च से 27 मार्च तक चलेंगे। आप जो फीस है लास्ट डेट उसकी जमा कराने की 5 अप्रैल है। आवेदन करने का लिंक रहा नोटिफिकेशन के साथ में। तो दोस्तों ये थी आज की तीन भर्तियों की जानकारी। उम्मीद करता हूं आपको भर्तियों की जानकारी अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी कोई सवाल हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा, जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।